Hello friends, this is Gautam Pandey, हाजिर हूं हमारे नए सेगमेंट के साथ जिसका नाम है एनसीईआरटी सिंप्लीफाइड। तो पिछली वीडियो में हमने क्लास इलेवन की पॉलिटी की चैप्टर वन आपके साथ डिस्कस किया था। आज उसी पॉलिटी एनसीईआरटी का हम क्या करेंगे, सेकंड चैप्टर आपके साथ डिस्कस करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो हमारा सेकंड चैप्टर है, इसका हेडिंग ही है राइट्स इन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, भारतीय संविधान में अधिकार। जो पूरा का पूरा हमारा चैप्टर है वो अधिकार पर ही पूरा फोकस करता है और क्या कौन कौन से अधिकार हमारे संविधान में हमें दिए गए हैं उनकी चर्चा करता है। तो हम देखते हैं इस चैप्टर में हम क्या क्या डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे fundamental rights in Indian constitution, भारतीय संविधान में जो मौलिक अधिकार हैं उसकी चर्चा करेंगे, उसमें क्या क्या बताए गए हैं इस चैप्टर में उसको देखेंगे। फिर देखेंगे हम fundamental duties in Indian constitution, भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य बताए गए हैं उनकी चर्चा करेंगे। फिर आगे देखेंगे एन एच आर सी जो हमारा राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है वो कैसे गठित हुआ, कैसे बना, उसकी जो चर्चा की गई इस चैप्टर में उसे डिस्कस करेंगे। फिर हम देखेंगे directive principle of state policy, राज्य के जो नीति निर्देशक तत्व हैं उनकी कैसे चर्चा की गई, क्या व्याख्या की गई इस चैप्टर में, उसको डिस्कस करेंगे। और लास्ट में हम देखेंगे राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार, कैसे संपत्ति का अधिकार हमारा फंडामेंटल राइट से एक नॉर्मल लीगल राइट बन गया, उसकी चर्चा करेंगे। तो एक एक करके हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं फंडामेंटल राइट्स पे। देखिए, भारतीय संविधान जब हमारा बना था उस समय हमारे फंडामेंटल राइट्स सात हुआ करते थे। एक जो हमारा फंडामेंटल राइट्स था राइट टू प्रॉपर्टी, उसे हटाकर अब वर्तमान में सिर्फ छह राइट्स बचे हैं फंडामेंटल राइट्स हमारे सामने। कौन कौन से राइट्स हैं उनके एक एक करके हम डिस्कस करेंगे। आगे बढ़ने से पहले ये समझ लेते हैं कि फंडामेंटल राइट्स हैं क्या, कहाँ से आए, कैसे बने और कहाँ मेंशन इसकी डिस्कस करते हैं। देखिए, जो हमारा फंडामेंटल राइट्स है वो एक ऐसा अधिकार होता है जिसे कोई भी व्यक्ति हो या कोई सरकार हो आपसे आपका अधिकार नहीं छीन सकता। कुछ लीगल राइट्स ऐसे होते हैं जिन्हें सरकार आपसे जब चाहे तब छीन सकती है, उसको अबॉलिश कर सकती है, लेकिन जो फंडामेंटल राइट होंगे उन्हें सरकार भी आपसे नहीं छीन सकती है, इसलिए इसे मौलिक अधिकार कहा गया है। भारतीय संविधान में हमारा जो फंडामेंटल राइट है आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक, बारह से लेकर पैंतीस तक मेंशन किया गया है और ये पार्ट थ्री में है। पार्ट वन और टू में क्या है उसकी चर्चा हमने शायद पहले की है, और पार्ट थ्री में हमारा आर्टिकल बारह से लेकर पैंतीस तक है। देखिए, ये जो हमने पिछले वीडियो में आपसे डिस्कस किया था चैप्टर वन में कि जो हमारा फंडामेंटल राइट है वो अमेरिका के संविधान से हमारे संविधान में शामिल किया गया है लेकर, तो वहाँ पर एक बिल ऑफ राइट्स था, उसी बिल ऑफ राइट्स से हमने इंस्पिरेशन लिया और हमारे संविधान में क्या किया, एक फंडामेंटल राइट्स सेगमेंट ऐड किया। फंडामेंटल राइट कैसे कैसे महत्वपूर्ण है, क्या क्या इसकी विशेषताएं हैं, उसकी थोड़ा ब्रीफ में चर्चा कर लेते हैं। देखिए, ये जो सरकार की जो शक्तियां हैं, अनलिमिटेड शक्तियां हैं सरकार के पास, वो उन पर क्या करता है, थोड़ा सा अंकुश लगाता है, थोड़ा सा लिमिटेशन लगाता है, नहीं तो सरकार जो चाहे आपके ऊपर नियम कानून थोप सकती है। तो पहला हमारा जो फंडामेंटल राइट करता है वो क्या करता है, गवर्नमेंट के जो अनलिमिटेड पावर हैं उनको थोड़ा सा लिमिट्स लगाता है। दूसरा, एक नागरिक को, सिटीजन को क्या करता है, सरकार के अगेंस्ट में एक गारंटी देता है कि सरकार कभी भी आपके कुछ ऐसे राइट्स हैं जिनका हनन नहीं कर सकती, उन्हें अबॉलिश नहीं कर सकती। कुछ टाइम के लिए सस्पेंड कर सकती है लेकिन उन्हें अबॉलिश नहीं कर सकती। अब सस्पेंशन क्या है, अबॉलिश क्या है, उसे हम अलग से डिस्कस करेंगे। देखिए, तो उसे तीसरा काम हमें देखते हैं क्या है, ये आपके जो पॉलिटिकल फ्रीडम है उसको क्या करता है, संरक्षण देता है, प्रोटेक्ट करता है। ये जो हमारा फंडामेंटल राइट है वो एब्सोल्यूट नहीं है। एब्सोल्यूट नहीं है मतलब ऐसा नहीं है कि जैसा हमने आपसे कहा कि सरकार छीन नहीं सकती। देखिए, सरकार छीन नहीं सकती लेकिन उसे सीमित कर सकती है, उसे सस्पेंड कर सकती है कुछ टाइम में। जैसे कि अगर कोई बाह्य आक्रमण हो जाए, कुछ इमरजेंसी हो जाए, वैसी कंडीशन में क्या कर सकती है, आपके फंडामेंटल राइट्स को क्या कर सकती है, सस्पेंड कर सकती है कुछ टाइम के लिए। वो भी कौन करेगा, हमारे प्रेसिडेंट करेंगे, हमारे प्रेसिडेंट कर सकते हैं। जब इमरजेंसी हो वैसे टाइम में हमारे प्रेसिडेंट क्या कर सकते हैं, हमारे फंडामेंटल राइट्स को प्रतिबंधित नहीं कर सकते, क्या कर सकते हैं, थोड़े टाइम के लिए सस्पेंड कर सकते हैं। ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी क्या होता है, जब भी हमारे राष्ट्रीय आपातकाल लगता है तो हमारा जो आर्टिकल नाइनटीन है वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है, उसे अलग से सस्पेंड करने की जरूरत नहीं पड़ती, वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है, चाहे कैसी भी कंडीशन हो। हमारा आर्टिकल ट्वेंटी और इक्कीस जो है वो कभी भी सस्पेंड नहीं होता। उसकी चर्चा हम डिटेल में करेंगे जब हम आर्टिकल ट्वेंटी और इक्कीस पर आएंगे तो हम देखेंगे कैसे और क्यों हमारा जो ट्वेंटी आर्टिकल है, इक्कीस है, वो कभी भी सस्पेंड क्यों नहीं होता है। और तीसरा एक एक वर्ड ये है कि जो हमारा सुप्रीम कोर्ट है वो हमारे फ्रीडम ऑफ स्पीच हो, जो भी फंडामेंटल राइट्स हैं उनको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है और उनकी गारंटी लेता है। आप सोचिए, जब सरकार आपके कानून को, आपके जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको अगर एबोलिश करने की कोशिश करती है तो आप कहाँ जाएंगे, आप जाएंगे हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में। और सुप्रीम कोर्ट के पास क्या है, राइट है कि कोई भी ऐसा कानून जब अगर विधायिका बनाती है, लेजिस्लेचर बनाता है, सरकार बनाती है, तो क्या कर सकता है, उसे नल एंड वॉइड घोषित कर सकता है। ऐसे में हमारा सुप्रीम कोर्ट क्या करता है, हमारे फंडामेंटल राइट का गारंटर होता है, गारंटर जो गारंटी लेता है कि कभी भी आपके फंडामेंटल राइट आपसे छीने नहीं जाएंगे। तो हम देखते हैं कि छह टाइप के फंडामेंटल राइट हमें दिए गए हैं। एक right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right और राइट टू कॉन्स्टिट्यूशन रेमेडीज करके। अब एक एक करके हम सबको डिस्कस करेंगे कौन कौन सा अधिकार हमें दिया गया, कौन कौन से फंडामेंटल राइट्स हैं। तो देखिए, हम छह फंडामेंटल राइट्स की डिस्कस करने वाले हैं। पहला हमारा है राइट टू इक्वालिटी। जो राइट टू इक्वालिटी है हमारा कहाँ है, आर्टिकल चौदह से लेकर अठारह तक मेंशन किया गया है। हम एक एक करके इसको देखते हैं। पहला हमारा है राइट टू इक्वलिटी में इक्वलिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष समानता, चाहे कोई भी हो, चाहे कोई अधिकारी हो, कोई आम नागरिक हो, सभी लोग क्या है हमारे कानून के समक्ष समान हैं। आप सोचिए अगर आप किस एक आम नागरिक हैं और आप कोई गलत काम करते हैं या अगेंस्ट the rule करते हैं, और कोई हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं, कोई मिनिस्टर हैं, अगर वो भी अगर कोई ऐसा काम करते हैं तो उनके लिए भी क्या होगी, सेम सजा का प्रावधान होगा। ऐसा नहीं कि आप डी एम हैं तो आप कुछ भी गैर कानूनी काम कर दीजिए, आपके ऊपर कोई कानूनी कार्रवाई नहीं होगी। कानूनी कार्रवाई सबके लिए सब बराबर है, कोई भी कानून बनेगा, यही कहना चाहता है इक्विटी इक्वालिटी बिफोर लॉ, कानून के समक्ष क्या है, सभी समान है। आपने देखा होगा कि हमारा जो कानून का जो मूर्ति होती है, जो स्टेच्यू होती है, उसके आँख पे वो बना होता है, पट्टी बंधी होती है। वो इसलिए बंधी होती है कि उसके सामने कोई भी व्यक्ति आता है तो वो देख नहीं सकती कि वो कौन है, एक्स वाई जेड या मिनिस्टर है, प्राइम मिनिस्टर हैं या एक आम नागरिक है, उनके लिए क्या है, सभी लोग बराबर हैं। यही सेम चीज़ ये आर्टिकल हमारा कहता है, article fourteen, equality before law. इसमें अगला हम देखते हैं आर्टिकल फिफ्टीन। आर्टिकल फिफ्टीन अगर आप लोग मूवी देखते होंगे तो हाल फिलहाल में आपने देखा होगा कि आयुष्मान खुराना की एक मूवी आई थी आर्टिकल फिफ्टीन, उसमें आपने देखा होगा कैसे किसी कास्ट के नाम पर, रेस के नाम पर क्या होता है, एक्सप्लॉयटेशन होता है। सेम हमारा आर्टिकल फिफ्टीन हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है कि कोई भी व्यक्ति या कोई भी समाज या कोई भी सरकार हमें रिलीजन, धर्म, रेस, कास्ट, जाति, सेक्स या बर्थ प्लेस के आधार पर हमारे साथ कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं कर सकती, कोई भेदभाव नहीं कर सकते हमारे साथ। आर्टिकल फिफ्टीन हमें इस बात से प्रोटेक्ट करता है। फिर हम आगे देखते हैं equal opportunity in public employment, article sixteen. हमारा आर्टिकल सिक्सटीन हमें क्या कहता है कि अगर लोक नियोजन में कोई भी अवसर निकलता है तो सबके लिए क्या होगी, अवसर की समानता होगी। मान लीजिए कि अगर यू पी एस सी का फॉर्म निकला या किसी राज्य के पी सी एस का फॉर्म निकला और आपसे कह दिया जाए कि आप पर्टिकुलर किसी कास्ट बिलोंग से हैं या किसी रिलीजन से हैं इसलिए आप फॉर्म नहीं भर सकते, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आर्टिकल सिक्सटीन आप बोलेंगे वहाँ पे क्या कि आर्टिकल सिक्सटीन हमें अपॉर्चुनिटी देता है, इक्वल अपॉर्चुनिटी देता है किसके लिए, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में सबके लिए समान अवसर है, सभी क्या है, बराबर हैं, कोई भी अप्लाई कर सकते हैं। और देखिए इसका एक क्लॉज है आर्टिकल सिक्सटीन फोर। आप बोलेंगे कि फिर महिलाओं को क्यों आरक्षण दिया जाता है, एस सी एस टी को क्यों आरक्षण दिया जाता है? तो देखिए हमारे संविधान निर्माताओं ने इस बात को समझा कि कुछ ऐसे वर्ग थे जो कालांतर में जो हिस्टोरिकल देखिएगा तो पिछड़ गए थे, खास करके महिलाओं हों या फिर एस सी एस टी जो जो भी हैं, जो तथाकथित नीची जाति के लोग थे, उनके ऊपर क्या हुए, बहुत सारे अत्याचार हुए, शोषण हुआ। ऐसे में उनके उत्थान के लिए उनके उत्थान के लिए क्या किया हमारे संविधान निर्माताओं ने, एक क्लॉज जोड़ दिया आर्टिकल सिक्सटीन फोर में कि ऐसे लोग जो पिछड़े हुए हैं उनके लिए क्या कर सकते हैं, थोड़ा सा स्पेशल कुछ प्रोविजन दे सकते हैं। उसी के आधार पर आर्टिकल हमारा सिक्सटीन फोर जो है ये कहता है कि महिलाएं या एस सी एस टी या पिछड़े वर्ग, अन्य पिछड़े वर्ग जो लोग हैं उनके लिए कुछ सीटें क्या कर सकते हैं, हम रिजर्व कर सकते हैं ताकि समाज में उनकी भी भागीदारी सुनिश्चित हो सके।
तो इसलिए आप इस बिल्कुल कंफ्यूज ना होइए कि आप बोलेंगे कि इक्वालिटी जो था हमारा इक्वालिटी अपॉर्चुनिटी थी सबके लिए समान था, तो फिर महिलाओं को या एस सी एस टी को स्पेशल प्रोटेक्शन क्यों दिया गया? वो इसलिए दिया गया क्योंकि वो कालांतर में पहले पिछड़ गए थे, उन्हें समाज के मुख्य धारा में लाना सरकार की जिम्मेदारी थी, उन्हें भी अवसर में समानता देना था, इसलिए आर्टिकल सिक्सटीन फोर जोड़ा गया। आर्टिकल सिक्सटीन फोर का हम फिर डिटेल में आगे कुछ चैप्टर में आएगा तो और अच्छे से डिस्कस करेंगे। फिर हम देखते हैं आर्टिकल सेवनटीन। देखिए आर्टिकल सेवनटीन अक्सर चर्चा में रहता है। आपने पहले बहुत सारी मूवी देखी होगी, पुरानी मूवी, तो उसमें देखा होगा कि पर्टिकुलर कोई एक कुआं है या तालाब है, वहाँ से सिर्फ एक पर्टिकुलर जाति के लोग ही या धर्म के लोग ही क्या कर सकते हैं, पानी उठा पी सकते हैं या भर सकते हैं, नहा सकते हैं। यही था हमारा अस्पृश्यता। उसमें क्या होता था कि पर्टिकुलर कोई भी ऊंची जाति तथा कथित नीची जाति जो लोग थे क्या करते थे, एक दूसरे को स्पर्श नहीं करते थे। अगर कोई किसी चीज़ को टच कर दे तो वो उसे क्या करते थे, फिर छोड़ देते थे। आप सोचिए ऐसी स्थिति में क्या आज के टाइम में जीना पॉसिबल था? आप कहीं बाहर जाते हैं और आपको कोई पानी का गिलास देता है पीने के लिए, तो क्या आप उससे पूछ सकते हैं कि भैया आप कौन से कास्ट से हैं, कौन से रिलीजन से हैं? इसलिए हमारे संविधान निर्माताओं ने क्या किया कि हमारे जो अनटचेबिलिटी थी, अस्पृश्यता था, उसका अंत किया। आर्टिकल सेवनटीन में मेंशन किया कि एबोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, अस्पृश्यता का अंत। अब कोई अनटचेबिलिटी को फॉलो नहीं करेगा। कुछ कंडीशन में इसको देखा जा सकता है कभी भी होता है, जैसे कि अगर कोई स्वास्थ्य कारण निकल कर आते हैं, जैसे वर्तमान में हमारा कोविड नाइन्टीन एक प्रॉब्लम चल रही है, ऐसे में क्या होता है कि सरकार कोई गाइडलाइन जारी कर देती है कि पर्टिकुलर आप किसी चीज़ को छू नहीं सकते या किसी से टच नहीं कर सकते, तो ये इसे अनटचेबिलिटी नहीं कहेंगे, ये एक्सेप्शन है, उसको आप उससे जोड़कर ना देखिए। अगला हमारा आता है एबोल्यूशन ऑफ आर्टिकल एटीन टाइटल्स, उपाधियों का अंत। हिंदी में इसे कहते हैं उपाधियों का अंत। आपने पहले देखा होगा कि बहुत सारे लोग बहुत तरह तरह की उपाधियां धारण करते थे, जैसे कोई अपने नाम के आगे महाराजा अधिराज जोड़ ले, कोई नाम के आगे राय बहादुर जोड़ ले, कोई श्री श्री एक हज़ार आठ जोड़ ले। तो ये सब चीज़ें जो थीं क्या करती थीं, लोगों में समानता को दूर करती थीं। जैसे मान लीजिए जस्ट आप एग्जाम दे रहे हो और आपके आगे वाली सीट पर कोई व्यक्ति बैठा है और वो अपने नाम के आगे महाराजा अधिराज जोड़ ले, महाराजा अधिराज श्री श्री एक हज़ार आठ राकेश कुमार या Mukesh Kumar X Y Z, और आप क्या लिखते हैं, सिंपल सा नाम लिख दिया अपना मोहन कुमार, तो आपके अंदर क्या भावना आएगी कि जो आपके आगे बैठा हुआ व्यक्ति है और वो और आप क्या है, एक समान नहीं है, वो आपसे क्या है, श्रेष्ठ है, आगे नहीं है। इसी चीज़ों को ध्यान में रखकर हमारे संविधान निर्माताओं ने क्या किया कि जो उपाधियां थी जितनी भी, उन्हें क्या किया, एबॉलिश कर दिया। इसके एक्सेप्शन है, देखिए वर्तमान में भी उपाधियां धारण की जाती हैं, लेकिन दो एक्सेप्शन क्या है कि शिक्षा में और सुरक्षा में जो लोग डिफेंस से जुड़े हुए जो लोग हैं, शिक्षा में जैसे कि अगर आप पी एच डी की डिग्री धारण करते हैं, डॉक्टरेट की मानद उपाधि मिलती है आपको, या डॉक्टरेट करते हैं, तो क्या है, आप अपने नाम के आगे डॉक्टर लगा सकते हैं। सेम जो रक्षा क्षेत्र से जुड़े हुए लोग हैं, डिफेंस सेक्टर के लोग हैं, जैसे कोई अपने नाम के आगे जनरल जोड़ता है, कोई कर्नल जोड़ता है, तो उन लोगों की छूट मिली हुई है। ऐसा नहीं कि सबके लिए उपाधियों का अंत कर दिया गया है। तो अभी तक हमने देखा आर्टिकल फोर्टीन से लेकर एटीन तक। तो हम चर्चा कर रहे थे फिर फंडामेंटल राइट्स की, इसमें हमने आर्टिकल फोर्टीन से लेकर एटीन तक देख लिया। अब हम देखते हैं आर्टिकल नाइनटीन से लेकर ट्वेंटी टू तक। ये हमारा है राइट टू फ्रीडम स्वतंत्रता का अधिकार। कौन कौन सी स्वतंत्रता है, कौन कौन से फ्रीडम है, आपको इसकी चर्चा करते हैं, इसको डिस्कस करते हैं। देखिए यह आर्टिकल नाइनटीन से लेकर बाईस तक मेंशन है। आर्टिकल नाइनटीन जो है हमारा है स्वतंत्रता, छह प्रकार की स्वतंत्रता की बात करता है। कौन कौन से छह स्वतंत्रता की बात करता है उसको हम देखते हैं। पहला कहता है freedom of speech and expression. आपको कुछ भी बोलने की आज़ादी है, अपने अभिव्यक्ति की आज़ादी है। आप किसी भी माध्यम से बोलकर, लिखकर, मूवी बनाकर कैसे भी एक्सप्रेस कर सकते हैं अपनी अभिव्यक्ति को, लेकिन तब तक कि जब तक कि किसी अन्य की क्या हो, फंडामेंटल राइट उसे अबोलिश ना हो। अब ऐसा नहीं कि आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो आप अगेंस्ट the government बोलें, अगेंस्ट the country बोलें। तो इसमें देखिए एक बात को ध्यान रखिए कि जो राष्ट्र की एकता और अखंडता है, इंटीग्रिटी और सॉवरेनिटी है, उसको आप छेड़छाड़ नहीं कर सकते हैं। ऐसा कोई वर्ड नहीं बोल सकते हैं जिससे क्या हो, राष्ट्र की एकता या अखंडता जो हो एबोलिश होती हो, क्षीण होती हो। ऐस इन सब बातों का ध्यान रखें, ध्यान आपको फ्रीडम ऑफ स्पीच दिया गया है एंड एक्सप्रेशन दिया गया है। तो इसके कुछ क्लॉजेज हैं, उनको ध्यान में रखना पड़ता है। ऐसा नहीं किया, पहले हमने आपसे कहा था कि कुछ कुछ युक्त युक्त क्या है, प्रतिबंध लगा सकती है सरकार, तो सेम चीज़ यहाँ पर निकल कर आता है। ऐसा नहीं कि फ्रीडम ऑफ स्पीच है तो आप प्राइम मिनिस्टर का आलोचना कर सकते हैं, राष्ट्रपति की आलोचना कर सकते हैं, वर्तमान सरकार की आलोचना कर सकते हैं, लेकिन राष्ट्र के खिलाफ, राष्ट्र की एकता और अखंडता के खिलाफ कुछ नहीं बोल सकते हैं। आगे देखते हैं, असेंबल पीसफुली, एक जगह जमा होने का अधिकार, कहीं पे भी आप अगर सरकार का मान लीजिए कि वर्तमान सरकार मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, तो क्या कर सकता हूँ मैं अपने बीस साथियों के साथ, सैकड़ों लोगों के साथ क्या हो, जमा होकर विरोध कर सकता हूँ, लेकिन क्या है, पीसफुली, एक वर्ड यूज किया गया है, शांतिपूर्ण ढंग से। ऐसा नहीं कि हम अराजकता फैलाएं, शांतिपूर्ण ढंग से जमा होने का क्या है, हमें अधिकार है। तीसरा देखते हैं हम, तीसरा है फ्रॉम एसोसिएशन एंड यूनियंस। हमें देखिए संगठन बनाने का अधिकार है, हम कोई भी संगठन बना सकते हैं, सरकार में जाकर रजिस्टर करवा सकते हैं। वर्तमान बहुत बड़े बड़े संगठन देश में चल रहे हैं, कुछ तो सरकार चला रहे हैं। तो ऐसे संगठन, ऐसी कंडीशन में देखिए कि जो हमें संगठन बनाने का अधिकार हमें आर्टिकल नाइनटीन देता है। अगला देखता है move freely throughout the country territory in India. देश के किसी भी हिस्से में कहीं भी आपका मन करे आप मनाली घूमिए, आपका मन करे आप केरल जाइए, आपका मन करे आप जम्मू कश्मीर जाइए, आप कहीं नॉर्थ ईस्ट जाइए, कहीं भी जाने की, कहीं भी घूमने की क्या है, आपको आज़ादी है आर्टिकल नाइनटीन के तहत। फिर अगला है reside and settle in any part of India. कहीं पे भी अगर आप घूमने गए, मान लीजिए आपको पसंद आ गया कि भाई मनाली मुझे बहुत सुंदर लगा, नैनीताल मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, वैसी कंडीशन में क्या कर सकते हैं आप, वहाँ बस सकते हैं, वहाँ सेटल हो सकते हैं, वहाँ ज़मीन खरीद सकते हैं, घर बना सकते हैं। अगला हम देखते हैं practice any profession और to carry any occupation, trade and business.
आपको किसी भी प्रकार का ऑक्यूपेशन करने का क्या है, राइट्स है, कोई बिजनेस करने का अधिकार है। लेकिन देखिए यहाँ पे भी लिमिटेशंस है। ऐसा नहीं कि आप अगेंस्ट the constitution जाके कोई बिजनेस करें। आप बोलिएगा नहीं भाई हम गोली बारूद बनाना चाहते हैं, हम बोलेगा हम बम बनाना चाहते हैं, हम सरकार के अगेंस्ट वाली कुछ चीज़ करना चाहते हैं, ऐसा कुछ नहीं कर सकते हैं आप। आप कोई भी ट्रेड कीजिए, बिजनेस कीजिए, ऑक्यूपेशन कोई भी रोजगार अपनाइए, लेकिन वो क्या हो, संविधान के अनुरूप हो, उसके लिए आप फ्री हैं। हमारा आर्टिकल नाइनटीन आपको ये बात की गारंटी देता है कि आप कोई भी ऑक्यूपेशन अपना सकते हैं और कोई भी बिजनेस कर सकते हैं। देखिए आर्टिकल फिर हमारा टेक ट्वेंटी क्या कहता है, protection in respect of conviction for offences. देखिए आपने अक्सर सुना होगा कि कोई फलाना केस में किसी व्यक्ति की गिरफ्तारी हो जाती है। अगर गिरफ्तार होता भी है व्यक्ति तो ऐसा बिल्कुल नहीं है क्या है उसके सारे राइट्स अबोलिश हो जाते हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। कुछ फंडामेंटल राइट हो सकते हैं कि अबोलिश होते हैं, लेकिन सारे फंडामेंटल राइट उनके अबोलिश नहीं होते। ऐसे में कन्विक्शन ऑफ ऑफेंसेज जो है प्रोटेक्शन, उसमें आपका आर्टिकल ट्वेंटी क्या करता है, आपको प्रोटेक्ट करता है। फिर आगे देखते हैं, अगला हमारा है right to life and personal liberty. जीवन की स्वतंत्रता और दैहिक स्वतंत्रता जो हमारा है वो राइट टू लिबर्टी एंड दिखता है, right right to life and personal liberty में। इसमें देखिए जीवन की स्वतंत्रता, अब इस लाइन को आप समझिए, राइट टू जो हमारा लाइफ है इस क्या कहता है कि कोई भी व्यक्ति आपके आपके लाइफ को छीन नहीं सकता, चाहे कि वो सरकार हो या आपका पड़ोसी हो, कोई आपका दुश्मन हो, कोई भी हो, आपसे आपके जीवन जीने का अधिकार नहीं छीन सकता है। आपने देखा होगा कि अगर वर्तमान में कोई किसी की हत्या कर देता है, उसके जीवन छीन लेता है, तो क्या होता है, उसे मर्डर कहते हैं और उस पर क्या होता है, कानूनी कार्रवाई होती है। ऐसे में हमारा संविधान हमें क्या कहता है, राइट टू लाइफ देता है। हम चर्चा कर रहे थे पिछले स्लाइड में कि आर्टिकल बीस और इक्कीस कभी भी हमसे क्या होता है, कोई छीन नहीं सकता है। ये वही आर्टिकल बीस है जो आपका राइट टू लाइफ है, आपसे कभी भी आपका जीवन सरकार नहीं छीन सकती, तब तक कि जब तक कि आपने अगेंस्ट the constitution कोई काम ना किया हो। अगर अगेंस्ट the constitution आप काम करते भी हैं तब भी अगर कोई न्यायालय आपको कोई दोष सिद्धि देती है, आप पे एक्यूट घोषित करती है, तब भी कुछ विधि विधान ऐसे हैं, कुछ प्रक्रिया है, उसके अनुसार ही आपका जीवन आपसे छीना जाएगा। ऐसा नहीं कि अमानवीय तरीके से आपका जीवन हरण किया जाए। तो इन बातों को इस भाग में बताया गया है। Right to education and protection against the arrest and detention in certain cases. कुछ केसेज में क्या है, गिरफ्तारी पर निरोध है। ऐसा नहीं कि सरकार जब चाहे तब आपको गिरफ्तार कर ले, आपकी दैहिक स्वतंत्रता आपसे हनन कर ले, ऐसा नहीं हो सकता है। आज ऐसा मन कीजिए कि मान लीजिए कि वर्तमान सरकार का मन करे आप घर से बाहर निकले और आपको गिरफ्तार कर लेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। आर्टिकल इक्कीस आपको इस बात के लिए प्रोटेक्ट करता है कि आपकी दैहिक स्वतंत्रता है और कोई आपको गिरफ्तार बेवजह नहीं कर सकता है तब तक कि जब तक कि आपने कोई गैरकानूनी काम ना किया हो। फिर हम देखेंगे आगे राइट अगेंस्ट the exploitation.
तीसरे में हम आते हैं, देखिए राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन कहाँ है, आर्टिकल तेईस एंड चौबीस। इसमें क्या कहता है, prohibition of trafficking in human being and forced labour. अब थोड़ा देर पहले हम चर्चा कर रहे थे कि आर्टिकल नाइनटीन हमें क्या देता है, कोई भी व्यवसाय करने का अधिकार देता है। तो ऐसे कंडीशन में क्या आप ह्यूमन ट्रैफिकिंग का व्यापार कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं कर सकते हैं। आपको अधिकार है लेकिन आप किसी के मानव व्यापार नहीं कर सकते हैं, किसी के साथ, बच्चों के साथ क्या है, फोर्स लेबर नहीं करा सकते हैं कोई। इन सब चीज़ों को क्या है, राइट टू अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन में हमें प्रोटेक्शन प्राप्त है। अगला है prohibition of employment in children in hazardous job. बच्चों को आर्टिकल चौबीस जो है प्रोटेक्ट करता है कि किसी बच्चे को क्या है, आप किसी भी हैजार्डियस जॉब में, जो खतरनाक उद्योग हैं, खतरनाक कल कारखाने उनमें जबरदस्ती उनसे आप काम नहीं करवा सकते हैं, ये आर्टिकल चौबीस कहता है। हम आगे बढ़ते हैं। देखिए हमने छः फंडामेंटल राइट्स में से तीन फंडामेंटल राइट डिस्कस कर लिए हैं। अगले तीन जो फंडामेंटल राइट हैं वो हम अगली वीडियो में आपके साथ डिस्कस करेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, फिर अगले वीडियो में हम फिर आपसे मिलते हैं। Thank you.